Hello students, welcome back to my YouTube channel. बच्चों, आज हम महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के 12th English के सिलेबस का जो क्वेश्चन बैंक हमें प्रोवाइड किया हुआ है बोर्ड की तरफ से, वो क्वेश्चन बैंक का एनालिसिस सॉल्यूशन इस वीडियो के ज़रिए करने जा रहे हैं। तो आज का जो वीडियो है आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है और पर्टिकुलरली आज के इस सेशन में हम लोग जो है पोएम से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस या क्वेश्चन बैंक के अंदर पूछे गए हैं वो सारे के सारे क्वेश्चंस का एनालिसिस सॉल्यूशन देखने जा रहे हैं। फिर वो चाहे तो एक्सप्लेन करने वाले क्वेश्चन हो या पोएम एप्रिसिएशन वाले, सारे के सारे क्वेश्चन के साथ हम लोग जो है डील करने वाले हैं। लेकिन आज का सेशन शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि जब भी कोई नया वीडियो हम लोग अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाया करेगा। चलिए तो फिर शुरू करते हैं। देखिए बच्चों, यहाँ पे आपको जो है एक क्वेश्चन नज़र आ रहा है पोएम से रिलेटेड। क्वेश्चन है, read the given extract and complete the activity given below. यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन दिया हुआ है, 1 2 3 4 5, 5 स्टैंजाज are here. 5 stanza हमें यहाँ पे दिए हुए हैं और इसके ऊपर जो है हमें 10 मार्क्स का क्वेश्चंस पूछा है। अब इसके ऊपर डिपेंड जो क्वेश्चन है वो देख लेते हैं हम लोग क्या पूछा है। बच्चों देखिए, ये जो क्वेश्चन है मनी के ऊपर है। मनी नाम की जो हमें पोएम दी हुई है उसके ऊपर का ये स्टैंजाज हमें दिया हुआ है। अब यहाँ पे मैं आपको जो है क्वेश्चन डायरेक्टली आंसर्स लिख कर दिखाने वाला हूँ, ये पोएम का एनालिसिस नहीं करने वाला हूँ। अगर आपको ये पता नहीं है कि पोएम में क्या दिया हुआ है, किसने लिखा है, तो इसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियोस जो है बनाकर रखे हुए हैं, वहाँ जाके आप जो है उसकी स्टडी कर सकते हो। उन सारे के सारे वीडियोस की लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। देखिए हम लोग देखते हैं फर्स्ट वाला जो क्वेश्चन है उसको किस तरीके से सॉल्यूशन करना है। कंप्लीट the web, एक वेब दी हुई है और ये वेब का आंसर हमें लिखना है। अब देखिए क्या लिखा है, ये वेब का अगर से आपको क्वेश्चन नजर आ रहा है, पुअर मैन्स क्वालिटीज, जो पुअर मैन होता है उसकी क्वालिटीज क्या क्या होती है वो हमें लिखना है। चलिए तो मैं जल्दी जल्दी लिख देता हूँ। देखिए सबसे पहले तो पुअर मैन जो है वो हैप्पी रहता है, हैप्पी, ऑलवेज हैप्पी रहता है। दूसरा कि वो जो है हार्ड वर्किंग होता है, हार्ड वर्किंग, ठीक है, हार्ड वर्किंग होता है। उसके बाद लाइट हार्टेड, उसका दिल बड़ा हल्का होता है, लाइट हार्टेड, उस छोटी छोटी जो चीज़ें होती है उसमें वो खुशियाँ मनाना शुरू कर देता है। उसके बाद उसका जो दिल है वो फुल फुलफिल्ड होता है, है ना, Fulfilled, fulfilled heart, उसका दिल जो है वो भरा हुआ होता है। इस तरीके से अगर हम लोग लिखेंगे तो हमको जो है 2 आउट ऑफ 2 मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे। अब नेक्स्ट वाला जो क्वेश्चन है, complete the sentence, the poet wanted to become poor because, ये जो कवि है, ये जो पोएट है वो गरीब होना चाहता है, बट क्यों? क्योंकि उसके पीछे कुछ रीजन है। क्या है, मैं आपको यहाँ पे लिख कर दे देता हूँ। Because when he had money, because when he had money, he had money, he had many friends, many friends, but they all were false. Because they all were false. In poverty, in poverty, only a few friends, only a few friends were with him, but they all were true. ठीक है, इस तरीके से आप लोग जो है इसका आंसर लिख देंगे और आपको maximum 2 out of 2 marks जो है, ये क्वेश्चन दो, दो मार्क्स का है, ये 2 मार्क्स आपको मिल जाएंगे। चलिए तो फिर नेक्स्ट वाला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, हाँ यहाँ पे the poet doesn't want to speak to this fake world, है ना, because, तो इसका आंसर हम लोग लिखेंगे the poet doesn't want to speak to this fake word because, ऐसा लिखेंगे हम यहाँ, यहीं पर लिख देता हूं आपको, because people, peoples running only behind the money, not behind true love. ठीक है, इस तरीके से हम लोग लिख सकते हैं। अब एक क्वेश्चन जो है पर्सनल रिस्पॉन्स वाला यहाँ पे पूछा गया है, can we live without money, write your view about this statement. क्या हम पैसों के बिना रह सकते हैं? आपको क्या लगता है, क्या पैसों के बिना भी जिंदगी जी जा, जी जा सकती है? हम लोग जो है यस और नो दोनों भी लिख सकते हैं। ठीक है, अपना अपना जो पर्सनल ओपिनियन है वो ओपिनियन हमें यहाँ पे लिखना है। चलिए फिर मैं आप लोगों को जो है लिख देता हूँ, लेकिन बच्चों ज़्यादातर कोशिश यही किया करो कि हम लोग जो है कुछ न कुछ अच्छा पॉजिटिव ही लिखा करेंगे इसके बारे में। चलिए तो फिर लिखिए, देखिए यस वी कैन, हम लोग ऐसा लिखेंगे। ठीक है, ये क्वेश्चन और इसका ये आंसर है, और हम लोग लिखेंगे yes we can live without money. People's desire of money, people's desire of money is the root, is the root of all evils. Only the human being, only the human being wants money, wants money. All other creature, all other creature on the earth, on the earth live without money, live without money and live happily. God has given us, God has given us hands to work, hands to work and food to eat. So there is, there is no need to money, no need to money, full stop. इतना हम अगर आंसर लिखेंगे तब भी सफिशिएंट हो जाएगा, क्योंकि ये पर्सनल रिस्पांस वाला क्वेश्चन होता है। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट वाला क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या क्वेश्चन है, पोएम से रिलेटेड ही है और दो मार्क्स के लिए पूछा है। देखिए यहाँ पे कंप्लीट द फॉलोइंग टेबल, एक टेबल दिया हुआ है और वो टेबल हमें यहाँ पे कंप्लीट करना है दो मार्क्स के लिए। अब वो दो मार्क्स कैसे मिलेंगे हमें, देखिए स्टांजा, राइमिंग स्कीम और राइमिंग वर्ड्स दोनों भी हमें यहाँ पे पूछा गया है। लिख लेते हैं, आसान है, इतना कोई मुश्किल काम नहीं है। देखिए अब राइमिंग स्कीम अगर हम देखें फर्स्ट वाले स्टांजा की तो वो है A B C B, A B C B. और राइमिंग वर्ड्स कौन से हैं? हाँ, पुअर और डोर, है ना, फर्स्ट वाले इसमें। और, और कुछ है देख लेते हैं। ठीक है, फर्स्ट वाला स्टांजा दो ही राइमिंग है, ओ है और फ्रेंड। ठीक है, उसके बाद सेकेंड नंबर, सेकेंड नंबर भी कौन से राइमिंग स्कीम है, तो सेकेंड नंबर में है ए बी सी बी, वही है। और इसके अंदर भी अगर हम राइमिंग वर्ड्स देखें तो दो ही मिलेंगे आपको, ब्लो नो। ठीक है, ब्लो और नो ये वाले राइमिंग स्कीम यहाँ पे आए हुए हैं। ये अगर लिख दोगे आपको मार्क्स मिल जाएंगे। अब हमें जो है एक पोएम कंपोज करने के लिए बोला गया है, एक पोएम कंपोज करने के लिए बोला गया है और उसके हमें जो है टॉपिक दिया हुआ है फ्रेंडशिप। फ्रेंडशिप के ऊपर हमें एक पोएम कंपोज करनी है। बच्चों इसमें हमें घबराना बिल्कुल नहीं है, ठीक है, बिल्कुल भी घबराना नहीं है, क्योंकि चाहे हम कवि हो या ना हो, लेकिन हमें जो है राइमिंग वर्ड से मिलती जुलती कुछ ना कुछ जो पोएम है वो वहाँ यहाँ पे कंपोज करनी ही है। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ज़रूरी नहीं कि हमारी जो पोएम हो वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हो, एक ऑर्डिनरी पोएम भी अगर हम लोग लिख देते हैं तब भी हमें अच्छे खासे मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे। अब फ्रेंडशिप के ऊपर है तो आवर फ्रेंडशिप इज ट्रू ऐसा लिखेंगे हम, आवर Friendship is true like the shining sun, like the shining sun. Our bodies are two, our bodies are two, but soul is one. ऐसा भी अगर आप लिख दोगे छोटी मोटी कोई पोएम जिसका कि अच्छा सा कोई मीनिंग निकलता हो, तब भी आपको 2 आउट ऑफ 2 मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे। ठीक है बच्चों, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गए हमारे 10 मार्क्स। बच्चों देखो, हमने इससे पहले बोला कि ये पोएम कितने मार्क्स के लिए, देखिए हम लोग एक बार काउंट कर लेते हैं, 2, 4, 6, 8 और 10। ठीक है, ये हो गए 10 मार्क्स। और पोएम आती है हमारे लिए 4 मार्क्स लेकर, लेकिन वो 4 मार्क्स कैसे मिलते हैं? ऐसे मिलते हैं। ये लिखना होता है एप्रिसिएशन। एप्रिसिएशन 4 मार्क्स, ऐसे 14 मार्क्स के लिए, 14 मार्क्स के लिए हमें पोएम पूछी जाती है। देखिए अब क्या लिखना है, ये जो 4 मार्क्स है वो अगर हमें मिलने हैं तो हमें लिखना पड़ेगा ये 5 क्वेश्चन का आंसर। लेकिन आप लोग यहाँ पे लकी हो कि यहाँ पे 4 ही दिए, लेकिन यूजुअली हम देखते हैं कि यहाँ पे 5 क्वेश्चंस हमेशा पूछा जाता है। अब ये 4 क्वेश्चन कौन से हैं? Form of the poem, theme and its significance. बच्चों यहाँ पे जो है एक चीज़ शायद मिसिंग है कि यहाँ हमें इस तरीके से लिखना चाहिए था कि इसका टाइटल क्या है, या फिर उसके बारे में लिखना था कि इसके पोएट कौन है। शायद ये बोर्ड वाले यहाँ देना भूल गए हैं, ठीक है, लेकिन कोई बात नहीं, हम लोग लिखेंगे क्योंकि हमें जो है ऑलवेज 5 क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो हम लोग ऐसे समझ लेंगे कि यहाँ पे जो है title and about poem on and about poet, ऐसा 3 क्वेश्चन हमें पूछा है एक लाइन में, उसका आंसर लिख देंगे। उसके बाद हम ये चारों क्वेश्चंस का आंसर लिखते हैं। उसके बाद हम एक और पोएम का एप्रिसिएशन यहाँ पे देखेंगे। देखिए यहाँ पे एक और पोएम आपको नज़र आ रही है स्क्रीन के ऊपर, हाँ, और उसके ऊपर जो कुछ क्वेश्चंस हमें पूछे गए हैं वो क्वेश्चन हम यहाँ पे हैंडल करने वाले हैं, ताकि जल्दी जल्दी से जो है हम ये क्वेश्चन बैंक को कंप्लीट कर दें। देखिए अब क्वेश्चन क्या है जिस पे हमें आंसर्स लिखने हैं पोएम एप्रिसिएशन के। पहले वाला क्वेश्चन है form of the poem, theme and its significance. कौन सी पोएम है? तो वो पोएम है have you earn your tomorrow.
बच्चों, पोएम देखते ही हमें जो है वो समझ आ जाना चाहिए कि एग्जैक्टली कौन सी पोएम हमें दी हुई है। ठीक है, तो चलिए इसका हम लिखते हैं फॉर्म ऑफ द पोएम या फिर उसकी थीम या फिर उसके सिग्निफिकेंस क्या है। चलिए, have you earn your tomorrow is an inspirational poem. In this poem, the speaker is asking the reader whether they have done everything to improve the life of another human being or not. It is up to you whether you will have a better future or not. Have You Earn Your Tomorrow by Edgar Guest present a number of probing questions to the readers about how they spend their days. The theme of the poem is one should consider one's action and deeds carefully and plan according for a better future. In short, we have to do something for betterment of others. इस तरीके से जो है हमें ये क्वेश्चन का आंसर लिखना है। सेकंड वाला जो क्वेश्चन है वो भी देख लेते हैं। देखिए, सेकंड वाला जो क्वेश्चन है वो है poetic style, language, features, poetic devices etcetera. अब इसका आंसर क्या है? It is an inspirational poem. The poet has used simple style and optimistic tone of writing. The poem has 4 stanzas. The 4 stanzas are separated into set of 4 lines or quatrains. Each stanza contains at least 2 or 3 questions. The poet has used very simple language. Repeatedly, alliteration and interrogation figure of speech are used in this poem. Here, the first line of sta- each stanza rhymes with the second line and the third line with the fourth line. The rhyme scheme is AABB. All stanzas carry the same form. तो इस तरीके से हमको जो है ये क्वेश्चन का आंसर लिखना है। अगर हम थर्ड वाला क्वेश्चन देखें पोएम एप्रिसिएशन का, तो वो क्या रहेगा, ये देखिए स्क्रीन के ऊपर आपको नजर आ रहा है। ठीक है, देखिए inspirational message, values, moral reflected, इसके बारे में हमें लिखना है। अब क्या लिखेंगे? The poem have earn your tomorrow, have you earn your tomorrow teaches a moral lesson. The message of the poem is one should consider one's action and deeds carefully and plan accordingly to a better future. In short, the poet emphasized that one our work should be honest for others so that they will utter some kind words for us.
The poem give us a valuable message of hope, optimism, positivity, good work and honesty. ऐसा हमें लिखना है। और लास्ट वाला जो क्वेश्चन है पोएम एप्रिसिएशन से रिलेटेड, वो पूछा है your opinion and critical evaluation of the poem. Poem के बारे में आपका ओपिनियन क्या है और आप किस तरीके से उसका जो है इवेल्यूशन करोगे। तो चलिए फिर हम देख लेते हैं। I am really inspired by reading this poem. I understood that if you work hard today for others, definitely God will give you better tomorrow. I personally learned that I have to work hard today for my better tomorrow. Lastly, I understood the principle of life. Service to man is service to God. Service to man is to service to God. इस तरीके से हम अगर से इसके आंसर्स लिख देंगे तो हमें जो है मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे मिल जाएंगे, क्योंकि पोएम एप्रिसिएशन वाला जो क्वेश्चन है वो हमें 5 मार्क्स के लिए पूछा जाता है। और बच्चों हम कोशिश करेंगे कि हमें जो है मैक्सिमम मार्क्स इसके अंदर मिल जाए। और आप लोग अगर हम मेरे साथ स्टडी करोगे तो बिल्कुल मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आप जो है आउट ऑफ मार्क्स लेने से बिल्कुल भी नहीं कतराओगे और आपको जो है मैक्सिमम मार्क्स यहाँ पे मिल ही जाएंगे। चलिए तो बच्चों वीडियो काफ़ी लंबा हो गया है, अब हम जो है ये सेशन में यहाँ पे रुक जाएंगे। अभी भी बचे हुए जो कुछ पोएम्स हैं वो सारे के सारे पोएम्स के आंसर्स यानी और बची हुई सारी की सारी जो क्वेश्चन बैंक है उसके आंसर जो है हम अगले वीडियोस के अंदर देखेंगे। तब तक के लिए आप जो है इस वीडियो को लाइक कर दो और अपने दोस्तों तक शेयर कर दो। Okay, bye.